नमस्कार स्वागत है आप सभी का यूपी ट्रिपल सी लेकपाल भरती को लेकर की बात करेंगे यहाँ पर लेकपाल भरती 2022 का रिजल्ड डिक्लियर जल्दी हो इसको लेकर के आयोक पर आज बड़ी संख्या में अभ्यरती पहुँचे हुए हैं इसके पहले अलाबध हाई कोट में रांग क्वेशन वाला मामला यानि रिवाजड आंसर की में कुछ प्रश्णों को रांग मानते हुए या फिर उनके आंसर को रांग मानते हुए वहाँ पर जो कुछ भी आपत्ति की गई थी तो सभी मैटर कोट से फानल हो चुके हैं लेकिन लखनो बेंच में अभी भी मामला लगा हुआ है और कल के डेट में सुनवाई के लिए केस लगा हुआ था कुल साथ प्रश्णों पर आपत्ति है रे 7663 रोहित बर्मा के नाम से आज का पड़ी है और कल इस केस में सुनवाई फिर नहीं हुई थी केस पासोबर कर दिया गया, केस पासोबर तभी होता है जब होँआ पर अधिवक्ता उपस्तित नहीं होता है यानि सुनवाई नहीं कराई जा सकते है तो उस इस्तिती में जजसाब की तरफ से केस को पासोबर कर दिया जाता है और यह लगातार चौती डेट पर केस पास उबर हुआ है बाकिय भी यहाँ पर कोई भी next sharing date नहीं सो हो रही है तो जब भी next sharing date सो होगी आप सबी को बता दिया जाएगा लेकिन यहाँ पर सवाल यह है कि इसमें सुनवाई क्यों नहीं कराई जा रही है एलाब अधाई कोड से मामला फानल हुआ है लिकिन लखनाओ बेंचे से भी मामला फानल होना चाहिए इसमें आयोग के तरफ से जवाब लगाया जाना है, हलपनामा लगाया जाना है और उसी के बाद से ये matter पर जो कुछ भी decision होगा मानने नियाले के तरफ से वो देखने को मिलेगा और अगर यही situation रहा तो मार्च में भी लेकपाल का result आने की उम्मीद कम है फिलाल में अभी आयोक के तरफ से boring technician भरती, मंडी परसद भरती और J.E. 2018 इनिक की result आपको देखने को मिलने हैं जिसमें सबसे पहला result आपको boring technician का देखने को मिलना चाहिए और इसी के साथ junior assistant 2019 भरती की department की list भी फरवरी की महीने में आने इसी महीने की last तक देखने को मिल जाएगा इसके लावा 23 तारिक से J.E. 2016 भरती में DBV स्टार्ट है और UDA LDA भरती में जो अभी अरती है उनके joining की प्रिक्रिया भी सुरू हो चुकी है इसके लावा अभी जो प्रोविजनल वाला matter है चाहे A.N.M. 12 भरती में या फिर junior assistant 2019 भरती में या फिर lower 2019 भरती में अभी ये कारे भी A.I.O के तरफ से होना है और next month से नए बिग्यापन भी आप सभी को देखने को मिलने start हो जाएंगे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये पूरी update already आप सभी को पता है इसमें कोई अलग से कुछ बताने वाली चीज़ है नहीं कि इसमें क्या हुआ था इलाबा था एक कूट में 19234 वाले पर मानिजय साब के तरह से जो कुछ भी इसमें decision सुनाया गया था जो कुछ भी court order आया था तो उसकी बाते आ लेडी आप सभी को बता दी गई है कि उसमें उजोला वाले question पर जिन्होंने भी option tick किया होगा इनमें से कोई नहीं वाला आप अपने series की हिसाबसे दिखेगा तर इनमें से कोई नहीं वाला जिन्होंने भी आपसं टिक किया था उन्ने भी एक number देने का आदेस है बाकि उस में जो एक आफसन था उज्टूला वाला तो उसमें पहले से ही नंबर मिले हुए है आयोग कि आफिशल आंसर की के हिसाब से और जो सेट दो आफसन जन्हों ने भी टिक किया होगा मार किया होगा उन्हें कोई नंबर नहीं मिलेंगे यानि उन्हें कोई बेनफिट नहीं मिलना है तो आज देखते हैं आयोक पर बड़ी संख्या में अभ्यर्थी पहुँचे हुए तो आयोक के सची उसर या फिर अध्यक्ष सर की तरब से क्या स्वासन मिलता है कब तक रिजल्ट डिकलेर कर देंगे तो जो भी जैसे भी जानकारी मिलेगी आप सबे की बीच में सेर कर देंगे धन्यवाद